इस एटीएम में फंस गए हमारे पूरे सात हज़ार रुपए। तो हम शाम को मेट की सैलरी देने और मार्केट से कुछ सामान लेने के लिए एटीएम पे आए पैसे निकालने। हमें पंद्रह हज़ार रुपए निकालने थे तो आठ हज़ार रुपए तो बड़ी आसानी से निकल गए, लेकिन बाकी सात हज़ार रुपए इसी एटीएम में फंस गए और बैंक से भी अमाउंट कट गया पूरे पंद्रह हज़ार रुपए। हमने सबसे पहले तो कोशिश करी कि किसी दूसरे बंदे के पैसे ना फंस जाए तो हम वहीं पे खड़े रहे। लोगों को बताने के लिए कि ये एटीएम खराब है क्योंकि कोई एटीएम गार्ड नहीं था वहाँ पर। लेकिन हमारे इतने बताने के बाद भी इन भाई साहब के भी पाँच सौ रुपए फंस गए। और जब हमने पूछा इनसे कि इन्होंने पैसे क्यों निकालने की कोशिश करी, जब हमने मना करा था इन्हें तो इन्होंने बोला कि शायद हमारे 500 के साथ साथ आपके सात हज़ार रुपए भी निकल आते, इसीलिए हम ट्राई कर रहे थे निकालने की। मुझे तो साफ़ साफ़ ये झूठ लगा क्योंकि हम थोड़ी देर के लिए एटीएम से बाहर गए थे, तब इन्होंने ट्राई करा। और अगर पैसे निकल भी जाते तो ये हमें वापस तो नहीं देने वाले थे। और साथ ही साथ हम कस्टमर केयर पे भी कॉल लगाने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कोई नंबर नहीं लगा एक्सिस बैंक वालों का। तो हमने सोचा बाद में कंप्लेन कर देंगे और निकल पड़े वापस तो बहुत आंधी चलने लगी। स्कूटी चलाना भी मुश्किल हो रहा था और तभी बारिश भी स्टार्ट हो गई साथ में। तो मैं और वीर पेड़ के नीचे आके खड़े हो गए, लेकिन ये सब होने के बाद भी हमने दिन का एंड पिज्जा पार्टी करके खत्म करा।